Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. तो स्टूडेंट्स, जैसे कि हम जानते हैं कि दिल्ली पुलिस ने कांस्टेबल की भर्ती अनाउंस करी है। तो दिल्ली पुलिस की अगर मैं कांस्टेबल रिक्रूटमेंट की बात करूं तो 5846, 5846 वैकेंसीज दिल्ली पुलिस ने अनाउंस करी है। और दिल्ली पुलिस ने यह अनाउंस करा था कि इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा that is organised by staff selection commission, SSC उसको ऑर्गेनाइज करेगा। अब एसएससी ने क्या किया, अब एसएससी ने Delhi पुलिस कांस्टेबल 2020 की उस रिक्रूटमेंट को लेके ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन की कि क्या प्रोसेस रहने वाला है, क्या डेट्स रहने वाली है, किस तरह से यहाँ पे भर्ती की जाएगी, क्या यहाँ पे प्रोसेस होगा। तो सबसे पहले हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ही स्टार्ट करते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सबसे पहले जो चीज आती है हमारे पास वो आती है डेट्स की। अगर हम बात करें तो बेसिकली कब से ये फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो, स्टार्ट होना है और कब तक बेसिकली इसकी डेट आप फिल कर सकते हो। ऑनलाइन ऑनलाइन फॉर्म रहने वाला है, पूरा प्रोसेस ऑनलाइन रहने वाला है। तो यहाँ पे अगर मैं डेट की बात करूं तो first of August, first of August से लेके सेवंथ ऑफ सितंबर, एक आठ दो हजार बीस से लेके सात नौ दो हजार बीस तक आप ये फॉर्म भर सकते हो। यानी कि इसका जो प्रोसेस है फॉर्म फिलिंग का वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, ऑनलाइन प्रोसेस है, ठीक है। अब बेसिकली लास्ट फॉर्म जो आएगा वो सात नौ तक क्या भर सकते हो, रात के साढ़े ग्यारह बजे तक, रात के साढ़े ग्यारह बजे तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। एंड ऑनलाइन फी पेमेंट भी आप कर सकते हो। दो दिन बाद का एक्स्ट्रा टाइम मिलता है पेमेंट करने के लिए, यानी कि 9 सितंबर 2020 तक आप पेमेंट कर सकते हो, आपका फॉर्म फाइनल हो जाना चाहिए, ठीक है। अगर आप फी ऑफलाइन वे में भरना चाहते हो, बेसिकली अगर आप फी फॉर्म तो ऑनलाइन ही फिल होगा, अगर आप फी ऑफलाइन वे में फिल करना चाहते हो, बैंक में चालान प्रिंट करवा के बैंक जाके फीस भर के आओगे, क्योंकि ज्यादा फीस तो यहाँ पे होती नहीं है, यहाँ पे होता है सिर्फ सौ रुपए। यहाँ पे जो फीस होती है that is hundred rupees for the general category candidates. जो शेड्यूल कास्ट या schedule tribes, S C S T OBC होता है, या फिर जो वुमेन्स होती है, गर्ल्स होती है, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, उनको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज भी चार्जेबल नहीं होते। बेसिकली एसएससी का जो भी फॉर्म होता है उसमें हंड्रेड रुपीज ही फीस होती है, that is only for the males of general category. Females चाहे किसी भी कैटेगरी की हो, वो फ्री ऑफ कॉस्ट उनको यहाँ पे अप्लाई करना होता है, उनके लिए कोई फीस नहीं होती। उसके बाद बात करें तो यहाँ पे ऑफलाइन चालान की अगर मैं बात कर रहा हूं, अगर आप ऑफलाइन में, में फी भरते हो तो चालान को प्रिंट करके यहाँ पे जो आखिरी टाइम है वो है 11 सितंबर, और उस ऑफलाइन चालान को आप सबमिट कब तक कर सकते हो, that is fourteen of September तक, फोर्टीन ऑफ सितंबर तक आप उसको भर सकते हो। उसके बाद पेपर कब होने वाला है, अब पेपर की अगर मैं बात करूं तो पेपर के लिए ये डेट्स पहले भी एसएससी अनाउंस कर चुका है। एसएससी ने जो अपना टेबल रिवाइज किया था उस टेबल रिवीजन में एसएससी ने कांस्टेबल की भर्ती डेट्स अनाउंस करी हुई है ऑलरेडी। तो बेसिकली कब से लेके कब तक है, तो 27 नवंबर से ये शुरू हो जाएगा और ये चलेगा कब तक, 12 दिसंबर तक। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ नवंबर से लेके फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर तक ये चलने वाला है आपके एग्जाम, यानी कि 2020 में ही एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। And that is according to revise table of SSC, यानी कि ये एग्जाम कंडक्ट होने के 90% चांसेस है कि इस डेट में एग्जाम कंडक्ट कर लिया जाएगा। जानते हैं अगली भर्ती प्रक्रिया के बारे में, तो बेसिकली इसके बाद फर्दर क्या रहने वाला है, इसके बाद फर्दर प्रोसेसेस क्या हैं उसके बारे में जानते हैं हम। तो यानी देखिए बात करें उसके बाद फर्दर, एप्लीकेशंस की बात करें तो एप्लीकेशंस का मीडियम ऑनलाइन है, ठीक है। एसएससी यहाँ पे भर्ती करेगा, एसएससी यहाँ पे इसका प्रोसेस सारा करने वाला है। Staff selection commission, male and females दोनों की वैकेंसीज हैं इसमें। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो वो क्या रहने वाला है, सबसे पहले एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहेगा, उसके बाद रहेगा फिजिकल टेस्ट, then एक medical test that is with the document verification. तो सबसे पहले एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही होगा। जानते हैं इसके बारे में फर्दर चीजें हम जानते हैं कि बेसिकली फर्दर प्रोसेस क्या रहने वाला है इसके बाद। तो पहले जान लेते हैं क्या, अब जान लेते हैं हम यहाँ पे कि कितनी वैकेंसीज हैं, कितनी यहाँ पे हमारे पास वैकेंसी है और पे स्केल क्या है, इसके बारे में हम जान लेते हैं कि भर्ती कितनी है और पे स्केल कितना है। तो यहाँ पे अगर मैं पे स्केल की बात करूं, पे स्केल यहाँ पे रहता है 21,700 से लेके that is 69,100 rupees तक। क्लियर, ये यहाँ पे पे स्केल रहता है किसका, कांस्टेबल का। अब दूसरी चीज यहाँ पे आती है वैकेंसीज कितनी है। तो अगर मैं मेल की बात करूं तो जनरल में 1681, अगर मैं ओवरऑल सभी कैटेगरीज की मिला के बात करूं 3433, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली चौंतीस सौ वैकेंसीज है यहाँ पे। और फीमेल्स की अगर मैं बात करूं तो फीमेल्स की टोटल 2000 के आसपास, that is 1944। And total vacancies जो यहाँ पे है इंक्लूडिंग the ex serviceman सब मिलाकर यहाँ पे जो पोस्ट है, मतलब जो प्रीवियस बैकलॉग पेंडिंग है सबको मिला के यहाँ पे 5846, 5846 ये टोटल वैकेंसीज हैं। आप अपनी कैटेगरी वाइज देख सकते हो कि आपकी कौन सी कैटेगरी है, आपकी कैटेगरी के लिए कितनी है। तो बेसिकली एक अच्छी खासी वैकेंसी निकाली है दिल्ली पुलिस के लिए, एक अच्छी खासी वैकेंसी। अब यहां पर हम फर्दर टर्म्स एंड कंडीशन की बात करते हैं कि फर्दर टर्म्स एंड कंडीशन यहां पे क्या रहने वाली है। फर्दर टर्म्स एंड कंडीशन की हम बात करते हैं यहाँ पे। तो फर्दर टर्म्स एंड कंडीशन हमारे पास क्या है यहाँ पे, उनको हम देख लेते हैं। तो फर्दर टर्म्स एंड कंडीशन की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास आता है क्या, पहली बात तो नेशनैलिटी इंडियन होनी चाहिए। उसके बाद बात करूं एज लिमिट, तो एज लिमिट हमारे पास जो रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 18 से 25, 18 टू 25, 18 टू 25 रहेगा। यानी कि वो स्टूडेंट जिसका जो जन्म है वो 2 जुलाई 1995 से पहले हुआ, ठीक है, और जिसका ज, जिसका जन्म 2 जुलाई 1995 से पहले हुआ वो इसको नहीं भर सकता, और जिसका जन्म 1 जुलाई 2002 के बाद हुआ वो भी इसको नहीं भर सकता। 18 से 25 साल वाले बच्चों के लिए ही है ये। हाँ, अगर आपके पास कैटेगरी है तो यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन है आपके लिए। अगर आप एस सी एस टी हो तो 5 साल का, ओबीसी हो तो 3 साल का, एंड स्पोर्ट्स पर्सन हो तो फिर से 5 साल का, ठीक है। एंड नेशनल लेवल पे अगर फर्दर खेला हुआ है आपके पास तो फर्दर अगर आपके पास नेक्स्ट सर्टिफिकेट्स है तो 10 साल का भी है। अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट मतलब आप ऑलरेडी दिल्ली पुलिस में काम कुम करते हो तो उससे ज्यादा का भी चलता है, ठीक है। तो it's all for ex serviceman and all over basically यहाँ पे एज रिलैक्सेशन की हम बात कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे फर्दर प्रोसेस इसके बारे में जानते हैं, ठीक है। फर्दर प्रोसेसेस बेसिकली क्या होना चाहिए कि यहाँ पे अगर मैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूं या फिर मेल कैंडिडेट्स में यहाँ पे एक और चीज दी गई है इस नोटिफिकेशन में, मेल कैंडिडेट्स के लिए दिया गया क्या कि जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस का होना बहुत मैंडेटरी है, ठीक है। Male candidates with the driving licence can apply, जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है that is not eligible, that is only for the male candidates, not for the females. Females के लिए ऐसा कोई रूल नहीं दिया गया, ये सिर्फ मेल्स के लिए दिया गया।
उसके बाद देखते हैं फर्दर, ठीक है, उसके बाद फर्दर हम देख लेते हैं तो फर्दर क्या चीज होती है, फर्दर हमें नोटिफिकेशन में क्या चीज चाहिए। तो यहाँ पे आती है, बात करते हैं हम क्वालिफिकेशन की। हम बात यहाँ पे करते हैं क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। अब क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो ten plus two, ten plus two यानी कि सीनियर सेकेंडरी यहाँ पे आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। सीनियर सेकेंडरी तक आपने पढ़ा होना चाहिए, पास होना चाहिए, नंबर ऑफ मार्क्स मैटर नहीं करते कि आपके कितने परसेंट है वो मैटर नहीं करता, बट आप पास होने चाहिए प्लस टू तक। हाँ, अगर आप प्लस टू पास नहीं है, ठीक है, उसके बाद अलावा आपके पास क्या होना चाहिए, कुछ अदर थिंग्स होनी चाहिए। जैसे अगर आप किसी ऑलरेडी दिल्ली पुलिस में काम करने वाले किसी पुलिस ऑफिसर के बेटे बूटे हैं, ठीक है, आप उनके बच्चे हैं, तो क्या हो सकता है आप इलेवंथ पास भी काउंट हो गए, तब आप ग्यारहवीं कक्षा के बाद भी भर सकते हो इसको, ठीक है, इलेवंथ पास भी उसमें चलेगा। अगर आप बेसिकली कोई माउंटेड कांस्टेबल, ठीक है, कोई बॉगलर, उनके बेसिकली ड्राइवर्स, तो इनके अगर आप बच्चे हो तो आपके लिए क्या चलेगा, दिल्ली पुलिस में काम करने वाले, ठीक है, तो उसके लिए क्या चलेगा, इलेवंथ भी वैलिड है, उसके लिए इलेवंथ भी वैलिड है। हाँ, जो male candidate that is with the driving licence that is only valid, ठीक है, driving licence of that is motor vehicle L M W, L M V के लिए जो आपके पास है वही वैलिड है। लर्निंग लाइसेंस नहीं चलेगा, लर्नर लाइसेंस नहीं एप्लीकेबल है, आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास आता है कि कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे S S C dot nic dot in का एक वेबसाइट दिया हुआ है, S S C dot nic dot in, तो आपको इस पे क्लिक करना है S S C dot nic dot in पे। तो यहाँ से आप सीधा लिंक पे पहुँच जाओगे, यहाँ पे आपको आप जाके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो अपनी डिटेल्स भर के। एक सिंपल सा फोन, फॉर्म होता है, एक सिंपल सा प्रोसेस होता है, ज़्यादा कोई टफ टास्क नहीं है। आप इस लिंक से इसको फिल कर सकते हो। उसके बाद मैं फर्दर यहाँ पे बात करूँ तो फर्दर हमारे पास क्या रहता है, फर्दर यहाँ पे हमारे पास रहेगा that is कि क्या एग्जाम प्रोसेस रहने वाला है, क्या यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर रहते हैं हमारे पास। Examination centre that is divide in the region base पे डिवाइड किया हुआ है, ठीक है, सेंट्रल रीजन के लिए, ईस्टर्न रीजन के लिए, कर्नाटका रीजन के लिए, हर रीजन के लिए डिफरेंट यहाँ पे सेंटर्स दिए गए हैं। आप नोटिफिकेशन में उनको देख सकते हो, मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे हम, ठीक है। तो क्या क्या यहाँ पे सेंटर्स रह सकते हैं। तो अब हम आते हैं मेन चीज पे, that is our main purpose कि इस Delhi Police Constable में जाने के लिए हमारे पास फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। देखो फर्स्ट स्टेप तो यह है कि फॉर्म भरेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फॉर्म भरने के बाद हमारे पास क्या होना चाहिए, फॉर्म भरने के बाद सिलेक्शन प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले मैंने आपको बताया कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। अब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे computer based test multiple choice रहने वाला है। तो इसमें क्या पैटर्न रहेगा एग्जाम का, क्या इसमें सिलेबस रहने वाला है, उन सब चीजों की हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है GK, general knowledge and current affairs. तो ये रहेगा 50 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के। उसके बाद आती है रीजनिंग, रीजनिंग 25 क्वेश्चंस आएंगे 25 नंबर के 25 क्वेश्चन। उसके बाद आता है maths, numerical ability, 15 question 15 number, 15 question 15 number. उसके बाद आता है कंप्यूटर, कंप्यूटर में क्या क्या फंडामेंटल्स आएंगे, एमएस एक्सेल, एमएस वर्ड, जो जो आएगा वो यहाँ पे दे रखा है, 10 क्वेश्चन 10 नंबर के।
इन सबको टोटल करने के लिए यहाँ पे, यानी कि ये मेरे पास क्या हो गया, hundred question, hundred question hundred marks. Time जो मेरे पास है वो है डेढ़ घंटा, 90 minutes. I have time, basically time sufficient है, टाइम बहुत ज्यादा है, ठीक है। टाइम की टेंशन नहीं है कि हमें स्पीड करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि स्पीड करने का टाइम वैसे भी रीजनिंग और मैथ्स पे लगता है, वो इतना ज्यादा लेंथी तो दिया नहीं है यहाँ पे। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे, एक प्लस पॉइंट यहाँ पे ये है कि यहाँ पे इंग्लिश नहीं दी हुई, ठीक है। काफी सारे बेसिकली जो कांस्टेबल में अप्लाई करते हैं उनका एक लैक रहता है, इंग्लिश का लैक रहता है, तो इसमें इंग्लिश नहीं आने वाला, इस प्रोसेस में इंग्लिश नहीं है, इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं आएगा। तो एक बहुत ही आसान सा प्रोसेस है ये, बहुत ही आप ईजी वे में इसको कैचअप कर सकते हो। अब उससे भी अच्छी बात यहाँ पे और दी कि यहाँ पे एक प्रोसेस के लिए आपको एक कट ऑफ भी डिफाइंड है कि आपको इतने नंबर लेने मिनिमम रिक्वायर्ड है, ये आपको ऑलरेडी गिवन है कि आपको मिनिमम इतने नंबर यहाँ पे लेने हैं। तो वो नंबर कितने आपको यहाँ पे लेने हैं, वो नंबर आपको लेने हैं। अगर मैं नंबर्स की बात करूं तो वो नंबर्स यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो नंबर्स यहाँ पे दिया हुआ है ऑलरेडी 35 नंबर आपको लेने हैं यहाँ पे। अगर मैं बात करूं 35 नंबर आपको यहाँ पे लेने होते हैं इसके अंदर, ठीक है। 35 नंबर इसमें दिया हुआ है कि 35 नंबर आपको लेने हैं इसके अंदर। तो 35 नंबर यहाँ पे दिया रखा है कि 35 नंबर इसमें आपको लेने हैं। उसके बाद मैं बात करूं तो सिलेबस की बात कर लेते हैं। सिलेबस में देखूं तो जनरल अफेयर और करंट अफेयर्स में बेसिकली हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सब कुछ पढ़ना है आपको, ठीक है, सब कुछ आएगा। Not in the full depth, full depth में भी जाने की जरूरत नहीं है कि हम यूपीएससी वाला सिलेबस खोल के बैठ जाएं, इतना भी डेप्थ में नहीं जाना है। तो बेसिकली यहाँ पे एक जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स, क्योंकि सबसे ज्यादा वेटेज इसी की है, सबसे ज्यादा वेटेज इसी की है 50 नंबर की, सबसे ज्यादा वेटेज इसी की है 50 नंबर की। उसके बाद रीजनिंग रहता है, रीजनिंग की अगर मैं बात करूं, ठीक है, that is very simple based. उसके बाद न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है, नंबर्स बेसिक, नंबर बेसिस के ऊपर आता है जनरली ये ज्यादातर। उसके बाद रहेगा कंप्यूटर, उसके बाद रहेगा क्या, उसके बाद रहेगा कंप्यूटर। अब कंप्यूटर रहने वाला है उसके बाद, तो कंप्यूटर में बेसिकली क्या क्या रहेगा जो मैं पहले ही बता चुका हूँ, fundamentals, M S Excel, M S Word, जो ये सारी बेसिकली ये बेसिक सी चीजें इसमें आती हैं, ठीक है। उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, अगर आप ये कर लेते हो तो उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होने वाला है। तो फिजिकल टेस्ट में बेसिकली जैसे रेस होगी 1600 मीटर की, ठीक है, लॉन्ग जंप होगा, हाई जंप होगा, तो यहाँ पे दे रखा है कितने का होगा, क्या होने वाला है। तो that is a secondary process. अगर आप इसको क्लियर करते हो तब उसके बाद आपको फाइनल बेसिकली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, आपका मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, जहाँ पे आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट करने पड़ेंगे। अगर उस टाइम पे आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हुए तो आपको वहीं रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। मेडिकल स्टैंडर्ड्स भी यहाँ पे दे रखा है, आई विजन क्या होना चाहिए, टैटूज वगैरह नहीं होने चाहिए, ये सारी चीज़ें नोटिफिकेशन में ऑलरेडी गिवन है, ये सारी चीज़ें नोटिफिकेशन में गिवन है। ये क्या क्या आपके पास प्रूफ होने चाहिए, Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, क्या क्या आपके पास होना चाहिए, ये ऑलरेडी वैलिड यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये चीज़ें सारी यहाँ पे दी हुई है ऑलरेडी। तो मोड ऑफ सिलेक्शन मैं पहले बता चुका हूँ, जैसे कि क्या है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद एग्जाम हमारा फिजिकल, उसके बाद मेडिकल। यहाँ पे मैं बात करूँ कि ये जो पैटर्न रहेगा एग्जाम का वो सारा का सारा सिर्फ इंग्लिश और हिंदी में रहने वाला है, सिर्फ इंग्लिश और हिंदी में, ठीक है। उसके बाद नंबर मैंने पहले बताया कि आपके मिनिमम इतने नंबर आने चाहिए, 35 नंबर अगर आप जनरल कैटेगरी से, और 30 अगर आप आपके पास अदर कैटेगरी है, ठीक है। और अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो 25 नंबर आपके पास होने चाहिए। तो that is a बेसिक थिंग्स, ये आपके पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ये मैंडेटरी थिंग्स है, इनके बिना आप यहाँ पे आगे फर्दर नहीं बढ़ सकते, ये चीज़ें आपके पास होनी ही चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको इतने नंबर तो आपको लेने लेने हैं, हर हाल में लेने हैं। हाँ, इससे ज़्यादा अगर आप लेते हो तो वो आपका प्लस पॉइंट है, इससे ज़्यादा अगर आप लेते हो तो वो आपका प्लस पॉइंट है। ये आपका प्लस पॉइंट कैसा है कि आपको हायर आपके चांसेस रखेगा सिलेक्शन होने के, तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये बेसिकली भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आप अगर इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो जल्दी से जल्दी इसको फिल कर लीजिए, जल्दी से जल्दी इसकी तरफ बढ़िए, इसको फिल कीजिए, ठीक है। और इसका जो पूरा ये फुल डिटेल्ड नोटिफिकेशन है, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फुल नोटिफिकेशन का लिंक, ठीक है। जिस वेबसाइट पे फिल करना है उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो और अभिपीडिया आपके लिए लेके आने वाला है, इसको लेके एक फ्री कोर्स अभिपीडिया आपके लिए लेके आएगा एक फ्री कोर्स। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके। तो it's all for today, thank you so much, have a nice day.